नमस्कार स्वागत है आपका मेरी यूटूब जैनल पर मैं पंडित एंशी शर्वा हूँ आज मैं आपको बताऊंगा शनी परवत पर बनने वाले हैस्टेक चिन का आपके जीवन में किस प्रकार से प्रभाव पड़ता है हैस्टेक का चिन किस प्रकार का हैस्टेक का चिन आपके जीवन के अंदर शरी परवत पर बने तो आपके जीवन में आपको करोणों का मालिक बनाता है और यदि उसका सुरूप थोड़ा भी खराब हो तो वह आपके जीवन के अंदर धनहीन बनाता है तो चलिए हम बात करेंगे आज बनने वाले हैजटेक चिनिके बारे में हम बात कर रहे हैं यहां परमद्वाउली के बीच में यह जो परवत होता है से शनी परवत कहते हैं और शनी परवत पर बनने वाले हैजटेक की स्थिद्या किस प्रकार की होती है इस पर मेरा आज का विशे है यहां पर शनी पर्वत पर आपने देखा होगा कि आपके पर्वत पर किसी भी प्रका से एक हैस्टेट जैसा चिन बनता हुआ आपको नजर आएगा वह है शैक का चिन आपके पास नियम है कि यदि आपके पास दो अच्छी खड़ी रेकाए है तो निश्चित रूप से ये रेकाएं धन के अच्छे आगमन ये धन के अच्छे मानक के रूप में मानी जाती है बिलकुल थोड़ा ज्यान करें बात पर शब्दों पर और एक गर रेका की तरह विद्य आप गोर करेंगे तो आपको परिणाम स्वयम भी वालूं पढ़ जाएंगे आपने यहां पर देखा कि मेरे पास में वह खड़ी रेका थी परंतु फिर भी मैं अपने जीवन के अंदर अच्छे धनके आगमन नहीं बना पाया तो यह क्या कारण था जिसके कारण आप अपने जीवन के अंदर अच्छे धनके आगमन नहीं बना पाये तो यह आपके पास सीधी खड़ी रेका है और इस सीधी खड़ी रेका वो है यदि आपके पास में कुछ रेका इस प्रकार से लगे कि कोई सूर्य परवत की तरफ से आती हुई और यह इस समझ सकते हैं कि यह आपके पास दो खड़ी रेका हैं और इन खड़ी रेकाओं को कुछ आड़ी रेका सूर्य परवत की तरफ से आतर के काटती हुई है इस टेक काताचिन बनाती हुई जा रही है बिल्कुल भी अगर देखेंगे तो इनको कभी भी अशुब या माइनस रेका के रूप में ना समझें कारण आपके जीवन के अंदर यह रेका भी खड़ी हुई रेका के रूप में ही मानी जाएगी यह माइनस रेका यह रापमक रेका का चिन नहीं है तो कुल मिलाकर यह चिन यहां पर यदि प्रकार से है तो इससे डरने के आप सकता रही है इसके पॉजिटिव रिजर्ट मिलेंगे यह सूर्य परवस्य काटकर ब्रस्पति की तरफ देख रही है यारी जीवन के अंदर यह संभान के साथ आपको प्रतिष्टा भी प्राप् होगा किसी भी प्रकार से आपको कोई दवराने क्या हो सकता नहीं है तो यह एक पॉजिटिव चिन के रूप में आप जान सकते हैं यहां पर आपको दूसरा है चेक का चिन मिलेगा यह आपके पास यहां पर यह खड़ी रिखा फिरा आपके पास और आपने देखा कि मंगर परवत की तरफ से या ब्रस्पती पर्वत की तरफ से और यह आली आकर के काटती हुई चली गई यानि आप इसको देखेंगे तो इस पश्च रूप से आपको नजर आएगा कि आपके ब्रस्पती परवत से कोईरे का आड़ी आकर और वह घुमावदार हुपर के और ऊपर की तरफ चली गई यानि इसने भी एक सरूप जो बनाया वह इस प्रकार का बनाया कि बिल्कुल हैस्टेक का चिन है यह और निश्चित रूप से यह चिन भी क्योंकि यह सूर्य की तरफ मुर रहा है यह उपर की तरफ दिख रहा है बारिश की बुद्ध सीधी गिरे बारिश की बुद्ध चिन बनाती है तो यह भी आपके जीवन के अंदर उपर तक पहुंचा यहां तक पहुंचा को चिंदा की बात नहीं है यह भी पॉजेटिव चिन है इसको अभी किसी प्रकार से डरने की आवश्यक्ता नहीं है एक चिन आपको मिलेगा कि जिसमें आप देखेंगे कि आपके और वह जहां से कुल मिलाकर के और यह इस प्रकार से आपके यहां ब्रस्पती परवत पर चली गई है रेकाओं के गमन को समझ गए तो सब कुछ समझ गए यहां पर यह देखिएगा यह अपने आप पे रेका है पॉजेटिव है यह रेका भी अपने आप उपर की तरफ जा अगर वह उचाइक की तरफ देख रहे हैं आप जीवन में अपने आप में भी खुद वैसुस करते होंगे कि हमें किरम से एक सीडी वाइट यह अगर सीडी की बात होती है तो वहें चड़ने की बात होती है और यदि इस क्रेखाओं के गवन को देखेंगे तो यह भी एक है है और यह है है जीवन में फलित रूप से गिना जाएगा कौन सा चिन अशुव होता है है यह मैं आपको अब बताने वाला है देखेगा प्रकार के हैस्टेग मैंने आपको बताए मैंने आपको बताया कि शनी परवत है और शनी परवत पर अगर आपके पास दो रिखाए सी सीदी सीदी कड़ी है तो हर स्तरे का विज्यान में भले ही आपके पास कोई भाग्य रिखा नहीं है तब यह आपके बहुत अच्छा सिंग्रल है आपके पास धनके आग्मन के लिए यानि अगर इसको देखें तो शनी कारक को मजबूत करने वाली यह दो रिखा है परंतु तो यदि इन पर यह वाला देखें ब्रस्तपती परवत पर अलगफल शनी परवत पर अलगफल सूर्य परवत पर अलगफल हो जाता है यहां पर शनी परवत में अगर आपकी रिखा एकदम आड़ी है यह एकदम हैस्ट पत्ध मेस्ट चिंजो बना आपने देखा 2-6 हीकरई है आप दो आड़ी रही है HA यानि इस रेका के अंदर कहीं भी ऐसा दिखाई नहीं दिया कि ये ऊपर की तरफ चल रही है आपके जीवन के अंदर यदि ये वाला है लग गया तो भले ही धनके आगमन है देखने में आपको चत्रबुज लगेगा लेकिन नहीं है यह अपने आप में दो रेकाय काटती है इनका सीधा सीधा मतलब है यह आपके पास दहनके आगमन है परन्तु कभी स्तिर नहीं हो पाता फिर पी मैं कभी जोड नहीं पाता मेरे पास लगातार भन्ता है मेरे घर के बनाकर चलता हूं लेकिन बात में जाकर उन पर अडचने बढ़ जाती हैं जिनके तारण मेरे पास धन कभी भी संग्रे नहीं होगा देखता तो यह रिखाय क्या सारी उबर रहेंगी ऐसा कुछ नहीं है फुर मिलाकर रिखाय बंती रहती है बिगड़ती रहती है तो मैंने आ चैनल को सब्क्राइब कर लीजिए जिससे आपको लेटेस्ट चानकरी प्राफ्ट हो सके नमस्तार